आठ लाख के अंदर अपने को ऑटोमेटिक मिल रही है। सेफ्टी भी उतनी ही तगड़ी मिल जाती है यार इसमें। रिफ्लेक्टर बेस्ड हेडलैम्प मिल जाते हैं, हाइपर स्टाइल व्हील्स मिल रहे हैं, ग्लास एरिया काफी बढ़िया अपने को मिलने वाला है। इस सेगमेंट के हिसाब से काफी बढ़िया बूट स्पेस मिलने वाला है, हाइट एडजस्टमेंट का भी ऑप्शन मिल जाता है और स्टीयरिंग माउंटेड कंट्रोल्स भी मिल रहे हैं। ऐसा कुछ वेलकम करता है इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर। रिफाइनमेंट जो है ना बड़ा जबरदस्त हो गया है। ये जो है हरमन पावर्ड है, काफी प्रीमियम ये देखने में लगता है। नमस्कार दोस्तों, मैं हूं NITIN GHULE और सामने आप देख रहे हैं tata tiago. अब ये जो है tata tiago का पर्टिकुलर XTA वेरिएंट है। अब यार आप समझ ही गए होंगे XTA मतलब ये इसका AMT वेरिएंट है, ऑटोमेटिक में मिलने वाली है और यार काफ़ी बढ़िया फीचर्स मिल जाते हैं अपने को XT वेरिएंट में। अब वो क्या फीचर्स है, सारी चीज़ें आज अपन डिटेल में देखने वाले हैं। यार इसके जो फीचर्स है ना और इसमें जो आपको जितनी प्रैक्टिकलिटी मिलती है वो देख के बिल्कुल आप हैरान हो जाओगे कि यार इस प्राइस रेंज में अपने को एक तो ऑटोमेटिक मिल रही है, साथ में कंफर्ट और सेफ्टी जो है ना उससे भी अपने को कॉम्प्रोमाइज़ नहीं करना पड़ेगा इस कार में। अब सबसे पहले इसकी प्राइसिंग की अपन बात कर लेते हैं। ये tiago का XTA वेरिएंट है जैसे मैंने आपको बताया। तो इसके अगर एक्स शोरूम प्राइस की बात करें तो छः लाख चौरानवे हज़ार में ये अपने को एक्स शोरूम आ जाती है। ऑन रोड प्राइस की बात करें तो ये अपने को सात लाख अंठानवे हज़ार में ऑन रोड आ जाती है। और ये जो प्राइसिंग है Balaghat सिटी Madhya Pradesh की है और इस वक्त अपन है Sunil automotives Tata showroom Balaghat में। तो इनकी सारी जो कॉन्टैक्ट डिटेल्स है मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको दे दूंगा, कॉल करके या विजिट करके आप सारी डिटेल्स ले सकते हैं। तो चलिए वॉक अराउंड से स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले फ्रंट प्रोफाइल देखिए, काफ़ी बढ़िया फ्रंट प्रोफाइल मिल जाती है अपने को tata tiago में। सेफ्टी भी उतनी ही तगड़ी मिल जाती है यार इसमें। फोर स्टार सेफ्टी रेटिंग मिल जाती है ग्लोबल एनकैप क्रैश टेस्ट से, मतलब काफ़ी तगड़ी बिल्ड क्वालिटी के साथ में ही आती है। अब चलिए वॉक अराउंड से स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले फ्रंट प्रोफाइल देखिए। ओवरऑल विड्थ की बात करें तो सोलह सौ सतहत्तर एम एम की ओवरऑल विड्थ मिल जाती है। सेंटर में अगर देखें तो टाटा का लोगो मिल जाता है। ग्लॉसी ब्लैक फिनिश में अपने को ट्राई एरो की ये डिजाइन मिल जाती है बम्पर में। अब देखिए नीचे जो है ना अपने को क्रोम की स्ट्रिप मिल जाती है दोनों हेडलैम्प्स को कनेक्ट करते हुए। अब हेडलैम्प्स की बात करें तो देखिए रिफ्लेक्टर बेस्ड हेडलैम्प मिल जाते हैं, साइड में टर्न सिग्नल्स दिए हुए हैं और नीचे अपने को इस वेरिएंट में फॉग लैम्प्स नहीं मिलते। तो फ्रंट प्रोफाइल से देख लेते हैं, ऐसे कुछ लुक्स मिल जाते हैं अपने को। अब साइड प्रोफाइल के साइड में अपन जैसे ही आते हैं तो इसकी अगर व्हील्स की बात करें तो देखिए यहाँ पे अपने को हाइपर स्टाइल व्हील्स मिल रहे हैं, काफ़ी बढ़िया दिखते हैं यार और साथ में पूरा का पूरा फील देते हैं अपने को एलॉय व्हील का। फ्रंट में डिस्क ब्रेक मिल जाते हैं और रियर में मिल जाते हैं अपने को ड्रम ब्रेक। अब ये जो है ना व्हील कवर्स लगे हुए हैं ऊपर, अंदर स्टील रिम से मिलते हैं लेकिन देखने में काफी स्टाइलिश लगते हैं। अब साइड प्रोफाइल में देखिए यार क्रीजेस काफी बढ़िया अपने को मिल जाते हैं। अब ORVM की अगर बात करें तो ग्लॉसी ब्लैक फिनिश में मिल जाते हैं, टर्न सिग्नल्स इसमें इंटीग्रेट किए हुए हैं और ये जो ORVM है ना इलेक्ट्रिकली एडजस्टेबल मिल जाता है, फोल्डेबल का ऑप्शन यहाँ अपने को नहीं मिलता। ग्लास एरिया काफ़ी बढ़िया अपने को मिलने वाला है। अब देखिए बी पिलर पूरा ब्लैकड आउट किया हुआ है। अब देखिए रेन वाइजर जो है ना ये एसेसरीज का पार्ट है। अब साइड प्रोफाइल से अगर देखें तो ऐसे कुछ लुक्स अपने को मिल जाते हैं। अब इसके अगर ओवरऑल डायमेंशंस की बात करें तो इसकी जो लेंथ है अपने को सैंतीस सौ पैंसठ एम एम मिल जाती है। अब इसकी अगर ग्राउंड क्लियरेंस की बात करें तो 170 सेवेंटी एम एम का इसमें अपने को ग्राउंड क्लियरेंस मिल जाता है। काफ़ी बढ़िया कैपेबल बनाता है इस कार को। साथ में इसके व्हील बेस की बात करें तो 2400 सौ mm का यहाँ पे अपने को व्हील बेस मिल जाता है। इंटीरियर स्पेस जो है ना वो भी काफ़ी बढ़िया अपने को मिलने वाला है, वो भी अपन अंदर जाके चेक करते हैं। तो आप वीडियो में बने रहिए, काफ़ी ज़्यादा इन्फॉर्मेटिव रहने वाला है। और यार चैनल में अगर फर्स्ट टाइम आया ना आप तो चैनल सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन ऑन कर देना, ताकि जब भी मैं वीडियो अपलोड करूँ ना तो आप तक नोटिफिकेशन पहुँच जाए। तो सारी चीज़ें अपन ने साइड प्रोफाइल से देख ली, अब चलते हैं रियर प्रोफाइल के साइड में। अब ये देखिए बैच जो है ना अपने को मिल जाता है फिफ्टी लैक्स कार का, जो सेलिब्रेशन कर रही है ना कार, इतनी जो कार से सोल्ड आउट हो गई है। अब रियर प्रोफाइल के साइड में अपन जाते हैं तो देखिए हाई माउंट स्टॉप लैम्प मिल जाता है, दो जो विंग्स के डिज़ाइन है ना यहाँ पे मिल जाते हैं, सेंटर में टाटा का लोगो, tiago की बैजिंग। अब टेल लैम्प्स की बात करें तो ये पूरा हेलोजन सेटअप मिल जाता है। साइड में टर्न सिग्नल्स, ब्रेक लैम्प्स और रिवर्स पार्किंग लैम्प मिल जाते हैं। नीचे अपने को दो रिवर्स पार्किंग सेंसर्स भी मिल जाते हैं। और रियर प्रोफाइल से देखें तो ऐसे कुछ लुक्स मिल जाते हैं इसमें अपने को। अब इसका अगर बूट स्पेस ओपन करना है तो देखिए उसके लिए अपने को लगेगी इसकी चाबी, और वो रखी हुई है, ये देखिए यहाँ पे इसकी चाबी रखी हुई है। इसमें अगर बात करें फंक्शंस की तो तीन फंक्शंस मिल जाते हैं, लॉक, अनलॉक और फॉलो मी हेडलैम्प। फ्लिप की मिल जाती है और पीछे टाटा का लोगो, और दूसरी जो चाबी ना नॉर्मल मिल जाती है। तो देखिए इसका जो बूट स्पेस है वो देख लेते हैं अपन। तो ये अपन ने लगाया, पार्सल ट्रे भी मिल जाता है अपने को एक्स टी ए वेरिएंट में। और बूट स्पेस की बात करें ना तो यार इस सेगमेंट के हिसाब से काफ़ी बढ़िया बूट स्पेस मिलने वाला है। 242 लीटर का अपने को बूट स्पेस मिल जाता है। अब साइड में अगर देखें तो एक हुक इधर दिया हुआ है और एक इस साइड, मतलब दो हुक्स मिल जाते हैं तीन के जी के लोड कैरिंग कैपेसिटी के साथ में। अंदर अपने को स्पेयर व्हील मिल जाता है, देखिए इसके नीचे अपने को स्पेयर व्हील मिल जाता है। लो स्पीड का टायर है और इसके अगर सेक्शन की बात करें तो one fifty five eighty R thirteen, thirteen inch का एक साइज़ कम का इसमें अपने को स्टील रिम मिल जाता है। ऊपर मिल जाती है अपने को क्लैडिंग, और यहाँ से इसको कर देते हैं बंद। तो काफ़ी बढ़िया बूट स्पेस मिल जाता है यार अपने को tata tiago में। तो रियर प्रोफाइल कंप्लीट होती है। अब साइड प्रोफाइल के साइड में अपन जैसे ही जाते हैं तो यहाँ मिल जाता है अपने को fuel filler cap. Fuel tank capacity की बात करें तो 35 लीटर का फ्यूल टैंक मिल जाता है। माइलेज की बात करें तो यार 19 से 20 के एम पी एल का ए आर आई क्लेम्ड माइलेज मिल जाता है। तो काफ़ी बढ़िया माइलेज भी परफॉर्म करने वाली है अपनी tata tiago. और जो न्यू अपडेट्स आया ना बी एस सिक्स पॉइंट टू के, उसमें तो यार कमाल ही हो गया है, मतलब रिफाइनमेंट काफ़ी बढ़िया हो गया, साथ में जो माइलेज है ना वो भी काफ़ी ज़्यादा इंप्रूव हो गया। तो चलिए अब एक्सटीरियर में सारी चीज़ें देख ली अपन ने, अब चलते हैं इंटीरियर में और देखते हैं वहाँ पे क्या क्या चीज़ें मिल जाती है अपने को। तो डोर पैनल की बात करें तो यार हैवी बहुत बढ़िया मिल जाता है, मतलब वेट अच्छा है इसमें। फोर स्टार की सेफ्टी रेटिंग जो है ना समझ में आता है, बिल्ड क्वालिटी इतनी तगड़ी क्यों है। देखिए यहाँ पे ये हार्ड प्लास्टिक है, चारों पावर विंडो के बटन मिल जाते हैं, नीचे बॉटल होल्डर और यहाँ पे स्पीकर का ग्रिल। अब स्पीकर इसमें टोटल अपने को चार मिल जाते हैं और हरमन का ही सेटअप मिलने वाला है, तो काफ़ी बढ़िया साउंड सिस्टम है। अब देखिए सीट्स की बात करें तो ये जो है ना सीट कवर से देखने में काफ़ी बढ़िया लग रहे हैं। इसके नीचे अपने को फैब्रिक अपहोल्स्ट्री मिलती है, हाइट एडजस्टमेंट का भी ऑप्शन मिल जाता है और हेडरेस्ट अपने को एडजस्टेबल मिल जाते हैं। तो अंदर चलते हैं अपन और देखते हैं कि क्या क्या फीचर्स मिल जाते हैं इंटीरियर में tata tiago के XTA वेरिएंट में। तो चाबी अपन सबसे पहले लगा देते हैं, तो ये लग गई चाबी। तो चलते हैं अब और अंदर देखते हैं क्या क्या फीचर्स मिल जाते हैं। तो सीट को मैं कर लेता हूँ थोड़ा पीछे और गेट को कर लेते हैं बंद। शोर बहुत हो रहा है बाहर, तो चलिए टीटी को भी अपन बंद कर देते हैं। सबसे पहले स्टीयरिंग व्हील की बात करें तो डी कट शेप में स्टीयरिंग व्हील मिल जाता है, सेंटर में टाटा का लोगो और स्टीयरिंग माउंटेड कंट्रोल्स भी मिल रहे हैं यार यहाँ पे, टेलीफोनिक के और मल्टीमीडिया कंट्रोल। अब इसके अगर एडजस्टमेंट की बात करें तो टिल्ट मिल जाता है, टेलीस्कोपिंग नहीं मिलता। लेफ्ट साइड में अगर देखें तो वाइपर के कंट्रोल्स और राइट साइड में अगर देखें तो हेडलैम्प्स के कंट्रोल मिल जाते हैं। अब इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर को देख लेते हैं, तो ऐसा कुछ वेलकम करता है इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर, पूरा का पूरा डिजिटल फॉर्म में दिया है यार और काफ़ी बढ़िया, मतलब इसमें आपको देखिए सारे जो इन्फॉर्मेशन है काफ़ी बढ़िया तरीके से इसमें विजिबल रहते हैं अपने को। लेफ्ट साइड में टैकोमीटर, सेंटर में एमआईडी और राइट साइड में फ्यूल गेज और टेम्परेचर गेज मिल जाता है। एमआईडी में क्या क्या मिल रहा है अपने को, speedometer, instant fuel economy, odometer और देखिए यहाँ पे जो गियर्स है ना उसकी भी इंफॉर्मेशन देता रहेगा। अभी देखिए ऑटो मोड में है तो यहाँ पे देखिए अभी ये भी देखते हैं, सारी चीज़ें डिटेल में देखते हैं। देखिए रेंज यहाँ पे दिखा रहा है और इसको मैं क्लिक करता हूँ तो temperature, average, trip A, trip B, इतने कुछ फीचर्स मिल जाते हैं। अब इसको ऑन कर लेते हैं और देख लेते हैं जो रिफाइनमेंट लेवल है ना वो काफ़ी ज़्यादा इंप्रूव हो गया है, तो वो भी चेक कर लेते हैं। तो ये अपन ने ब्रेक प्रेस किया। अब यार देखिए थ्री सिलेंडर इंजन है, लेकिन रिफाइनमेंट जो है ना बड़ा ज़बरदस्त हो गया है। वाइब्रेशन बिल्कुल फील नहीं हो रहा मुझे स्टीयरिंग व्हील में और गियर नॉब में। तो ये हो गया। अब बात कर लेते हैं इसके सेंटर कंसोल की, डैशबोर्ड की। तो डुअल टोन में अपने को मिल जाता है, ऊपर ग्रेनी फॉर्म में दिया हुआ है, स्क्रैचेस वगैरह से बचाएगा। एसी वेंट्स मिल जाते हैं, एसी ऑन कर लेते हैं यार, चलिए काफ़ी गर्मी हो रही है। तो ये देखिए यार स्टार्टिंग से ही जो है ना काफ़ी बढ़िया अपने को ठंडी हवा यहाँ पे मिल रही है। अब नीचे अगर देखें तो अपने को म्यूजिक सिस्टम मिल जाता है, ब्लूटूथ कनेक्टिविटी के साथ में ये आता है, तो कॉलिंग के फंक्शन और म्यूजिक जो है ना अपन यहाँ से प्ले कर सकते हैं। और ये जो है हरमन पावर्ड है, तो आउटपुट आप समझ ही सकते हैं बड़ा ज़बरदस्त मिलने वाला है। ये भी पियानो ब्लैक में मिल जाता है। नीचे अपन आते हैं तो मैनुअल एसी कंट्रोल्स मिल जाते हैं, उसके नीचे ट्वेल्व वोल्ट का पावर सॉकेट और साइड में अपन देखें तो अपने को यूएसबी कनेक्टिविटी, यहाँ पे थोड़ा स्पेस मिल जाता है। और ऑटोमेटिक गियर बॉक्स का ये जो गियर लीवर है ना यार, बड़ा मेरे को ज़बरदस्त लग रहा है, काफ़ी प्रीमियम ये देखने में लगता है। अब इस साइड अगर देखें तो रिवर्स, न्यूट्रल और ऑटोमेटिक का मोड, और साइड में अपने को मैनुअल मोड भी मिल जाता है, प्लस और माइनस, तो इसके भी मज़े आप ले सकते हैं। अब ये हो गया, पीछे कप होल्डर्स मिल जाते हैं, हैंड ब्रेक मिल जाता है क्रोम टिप के साथ में। और ग्लव बॉक्स की अगर बात करें तो देखिए ग्लव बॉक्स भी काफ़ी बढ़िया साइज़ में आता है, टैबलेट होल्डर भी मिल जाता है, नॉर्मल ग्लव बॉक्स है, कोल्ड नहीं है। ऊपर अगर देखें तो यहाँ पे अपने को टिकट होल्डर मिल जाता है, माइक ऊपर दिया हुआ है, सेंटर में आईआरवीएम मिल जाता है जो डे एंड नाइट अपन मैनुअली एडजस्ट कर सकते हैं। और इस साइड अगर देखें तो वैनिटी मिरर भी मिल जाता है। तो काफ़ी बढ़िया फीचर्स मिल रहे हैं यार। अब इसके सीट्स की बात करें तो देखिए अंडर थाई सपोर्ट काफ़ी बढ़िया मुझे मिल रहा है और काफ़ी कंफर्टेबल सीट्स हैं यार tata tiago की। मतलब इस सेगमेंट में अगर देखा जाए ना तो काफ़ी मतलब लीड करती है इसमें कंफर्ट के मामले में तो यार पक्की बात है लीड करती है। अब आपको कैसा लगता है अगर आपके पास tata tiago अगर है, अगर आप ओन करते हैं तो आप मुझे ज़रूर कमेंट करके बताइएगा कि आपको इसका कंफर्ट कैसा लगता है। तो मुझे लगता है फ्रंट के सारे फीचर्स हो गए। अब बात कर लेते हैं इसके सेफ्टी फीचर्स की। तो फ्रंट में आपको डुअल एयरबैग मिल जाते हैं, एबीएस मिल जाता है, ईबीडी मिल जाता है, साथ में इसमें मिल जाता है कॉर्नर स्टेबिलिटी कंट्रोल। मतलब सेफ्टी के भी फीचर्स एकदम टॉप क्लास मिल रहे हैं और जो बिल्ड क्वालिटी है ना वो भी एकदम टॉप क्लास की है। तो चलिए फ्रंट के अपन ने सारी चीज़ें देख ली है। अब सीट को कर लेते हैं एडजस्ट अपने हाइट के अकॉर्डिंग और चलते हैं रियर सीट में और देखते हैं वहाँ पे अपने को क्या क्या फीचर्स मिल जाते हैं और कितना कंफर्ट मिल जाता है। तो ये अपन ने किया इसको ऑफ, चाबी अपन यहाँ रख देते हैं और चलते हैं अब रियर सीट में। देखिए नीचे ऑटोमेटिक है तो दो पैडल्स मिल जाते हैं और यहाँ पे एक डेड पेडल भी मिल जाता है, मतलब फुट रेस्ट करने के लिए भी जगह मिलती है। तो अब चलते हैं रियर सीट में। डोर पैनल की अगर बात करें तो देखिए डुअल टोन में मिल जाता है, पावर विंडो का बटन और यहाँ पे अपने को बॉटल होल्डर, स्पीकर का ग्रिल। और रियर सीट्स की अगर बात करें तो काफ़ी बढ़िया सीट्स मिल जाते हैं रियर की, काफ़ी कंफर्टेबल ये दिख रही है मुझे। अब बैठ के भी अपन देख लेते हैं, अपने को जो एड्रेस लेना है वो मिल जाते हैं फिक्स्ड। अब अपन बैठ के देखते हैं कि कितना कंफर्ट मिल जाता है। तो देखिए काफ़ी बढ़िया यार कंफर्टेबल मुझे ये सीट्स लग रही है। लेग रूम देखिए कितना बढ़िया मुझे मिल रहा है। मेरी जो हाइट है फाइव नाइन है और मेरे हाइट के अकॉर्डिंग ये जो सीट है ना एडजस्ट है। अंडर थाई सपोर्ट की बात करें तो काफ़ी बढ़िया मुझे अंडर थाई सपोर्ट मिल रहा है, मतलब लॉन्ग ड्राइव में काफ़ी बढ़िया मुझे कंफर्ट देने वाली है सीट्स, तो इसका कोई इशू नहीं है। अब सीट देखिए काफ़ी मतलब लेंथ भी बढ़िया है, विड्थ भी बढ़िया है, तीन पैसेंजर इसमें इजीली बैठ जाएंगे, कोई इसमें इशू नहीं है। अब यहाँ पे एक बॉटल होल्डर मिल जाता है। हम की बात करें तो माइनर सा मिल जाता है, उसका कोई इशू नहीं है। कैबिन लाइट मिल जाती है जो कि एलईडी है बिल्कुल, तो ये भी काफ़ी बढ़िया चीज़ है, सिंगल ही मिलती है और यहाँ पे सेंटर में मिल जाती है। तो रियर सीट में इतना कुछ मिल जाता है। अब रियर सीट से फ्रंट डैशबोर्ड कुछ ऐसा दिखता है tata tiago के XTA वेरिएंट का। तो फीचर्स यार काफ़ी बढ़िया मिल रहे हैं, मतलब यार इतने प्राइस रेंज में ऑटोमेटिक मिल रहा है और फीचर्स भी जो है ना बड़े ज़बरदस्त मिल रहे हैं इसमें। तो चलिए रियर सीट की सारी चीज़ें हो गई, अब चलते हैं इसके इंजन बे की तरफ और देखते हैं वहाँ पे अपने को क्या क्या चीज़ें देखने को मिल जाती है। तो बोनट ओपन करने के लिए इसको अपन जैसे पुल करेंगे ना बोनट ओपन हो जाएगा।
तो ये है tata tiago का 1.2 लीटर का थ्री सिलेंडर पेट्रोल इंजन। अब इसके पावर की बात करें तो इसमें अपने को लगभग पिचासी बी एच पी का पावर मिल जाता है, साथ में 113 एन एम का टॉर्क। तो पावर और परफॉर्मेंस काफ़ी बढ़िया इसमें अपने को मिलने वाली है और साथ में जो माइलेज है ना वो भी काफ़ी बढ़िया मिलने वाला है। 19 से 20 के एम पी एल का ए आर आई क्लेम्ड माइलेज है, उससे ज़्यादा का भी माइलेज आप इससे निकाल सकते हैं प्रॉपर वे में अगर आप ड्राइव करें तो। A B S E B D की यहाँ पे यूनिट मिल जाती है। और यार साइलेंट हो गया है अब अपना tata tiago का इंजन, तो रिफाइनमेंट बहुत तगड़ा मिलने वाला है। ऊपर अपने को एक्स्ट्रा इंसुलेशन मिल जाता है एनवीएच लेवल कंट्रोल करने के लिए। तो देखा आपने tata tiago का XTA वेरिएंट जो है उसमें फीचर्स तो यार काफ़ी बढ़िया मिल जाते हैं अपने को, साथ में जो कंफर्ट है ना इंटीरियर का और जो स्पेस आपको मिलता है इस कार में काफ़ी बढ़िया है यार, मतलब ऑफर करती है टाटा इस कार के साथ में। साथ में जो क्वालिटी मिलने वाली है आपको, मतलब जो यार बिल्ड क्वालिटी है और साथ में जो रेटिंग्स है ना इसकी, वो तो बिल्कुल इसको एकदम अपनी टॉप क्लास बनाती है सेगमेंट की। तो ये हो गया। तो मुझे लगता है सारे जो डाउट्स है आपके क्लियर हो गए होंगे। अगर कुछ रह गया होगा तो आप मुझे कमेंट कर सकते हो, उसका जो आंसर है ना मैं जल्दी से जल्दी देने की कोशिश करूंगा। तो इसकी जो प्राइसिंग है मैं आपको फटाफट से बता देता हूँ एक और बार। तो एक्स शोरूम प्राइस की बात करें तो ये छः लाख चौरानवे हज़ार में अपने को आ जाती है। ऑन रोड प्राइस की बात करें तो ये सात लाख अंठानवे हज़ार में अपने को ऑन रोड आ जाती है। और ये जो प्राइसिंग है Balaghat सिटी Madhya Pradesh की है। तो चलिए वीडियो में रखते हैं इतना ही। यार आठ लाख के अंदर अपने को ऑटोमेटिक मिल रही है, काफ़ी बढ़िया फीचर्स मिल रहे हैं, साथ में सेफ्टी भी ज़बरदस्त मिल रही है, तो है ना बिल्कुल ज़बरदस्त डील। तो चलिए वीडियो में रखते हैं इतना ही। कैसी लगी है कार प्लीज़ मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। वीडियो अच्छा लगा हो, कार अच्छी लगी तो प्लीज़ एक लाइक कर देना, शेयर कर देना अपने फ्रेंड्स के साथ और सब्सक्राइब कर देना मेरे चैनल को। Thank you so much. जय हिंद।